Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने बना चुकी हूँ मसाला खिचड़ी की रेसिपी। जी बहुत ही टेस्टी लगती है मसाला खिचड़ी और एकदम इजी वे में बनेगी और बहुत ही हेल्दी। बहुत सारे जन के खिचड़ी का नाम सुनते ही बस मुंह सड़ जाता है कि भाई खिचड़ी कैसे खाए। एक बार इस तरह का खिचड़ी आप बना के खाइए और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कैसा बना। मैं टेस्ट करके दिखा रही हूँ। हम्म, बहुत ही लाजवाब और मेरा एकदम फेवरेट है ये। कोई बाहर से कुछ चीज़ लाने की ज़रूरत नहीं, घर में जो चीज़ है आप उससे बना सकते हैं। इतना टेस्टी है। चले बनाते हैं, लेट्स गो। सबसे पहले एक कुकर ले लीजिए। कुकर में ही बना रही, कुकर में काफ़ी इजी बनता है, जल्दी बन जाता है। इसके अंदर डाल रही हूँ तीन चार चम्मच घी। घी डालने से टेस्ट बढ़ जाता है जी, कोशिश कीजिएगा घी डालें। हाँ बिल्कुल घी का स्मेल अच्छा नहीं लगता तो तब तेल डालें, अभी क्या ऑप्शन नहीं है। इसके बाद इसके अंदर डाल रही एक बड़ा ऑनियन और तीन चार हरी मिर्च है। जो मैं मसाला खिचड़ी बोल रही हूँ इसलिए बना रही हूँ। अगर आप लोग जैसे पूजा के लिए बना रहे हैं, भंडारा जैसे चीज़ों के लिए बना रहे हैं, तो फिर आप ऑनियन स्किप कर सकते कर सकते हैं। फिर इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़े थोड़े खड़े मसाले जो है आपके पास अवेलेबल, दालचीनी, फूल, लौंग, इलायची, सब दो दो पीसेस डाल दीजिए। डालने से खुशबू बहुत अच्छा आता है, अच्छा आता है और ये घी में उसका फ्लेवर मस्त आता है। फिर ये रेड कलर का, फिर इसके अंदर डाल रही हूँ चार पांच लहसुन कलिया और थोड़े से अदरक का पीस कूट के डालिए। पेस्ट बिल्कुल नहीं डालना है, कूट के डालने डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये मसाला खिचड़ी बोल रही इसलिए सारे मसाले डलेंगे ही डलेंगे। सिंपल खिचड़ी चाहिए आप मुझे कमेंट्स कीजिए, मैं पक्का आपको बताऊंगी। उसके बाद ये ऑनियंस है ना, थोड़ा रेड होने देना है एकदम। उसके बाद डाल लेंगे जो घर में है सब्जियां में पत्ता गोभी, गवार फली, कच्चा केला, <laughs> क्या बोलते हैं कैरेट, फूल गोभी, जो मिलता डाल दीजिए। मेरे पास नहीं था फूल गोभी, जो है सब्जियां उसको डाल लेंगे एक बड़ा कप। उसका अंदर डालूंगी मैं तीन नॉर्मल साइज़ के टमाटर काट के डाल दीजिएगा। टमाटर डालने से बहुत ही टेस्ट आते हैं, तीन या चार डाल लीजिए, रफली काट के डाल दीजिएगा, मस्त पक जाएंगे। इसके अंदर डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, एक डेढ़ चम्मच डालिएगा क्योंकि इतना सारा खिचड़ी के लिए तो चाहिए ही चाहिए। फिर टेस्ट करके नमक एडजस्ट कर लीजिएगा। इसके अंदर डाल रही हूँ आधा चम्मच Haldi powder और थोड़ा तीखापन, जिसमें भी तीखा और ये इसमें रहता है तो बड़ा टेस्ट आता है। तो इसके अंदर डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर मैं डाल रही हूँ। हरी मिर्च भी डाला है मैंने, फिर भी मैं लाल मिर्च डाल रही हूँ। अगर आप बच्चों लोग के लिए बना रहे हैं थोड़ा स्किप कर सकते हैं। इसके अंदर डाल रही हूँ धनिया पत्ती, धनिया सॉरी Daniya powder एक चम्मच और गरम मसाला एक चम्मच। इसे डालने से बहुत अच्छा फ्लेवर, बहुत टेस्ट आएगा। इसको डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम लोग।
देखिए, ये गरम मसाला डाल रही हूँ मैं। किचन किंग मसाला आता है ना, वो भी डाल सकते हैं। डाल के इसे अच्छे से मिला लेंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखिएगा। अभी ये देखिए, टमाटर डाला है हमने तो टमाटर को गलना है, इसलिए ढक्कन लगाइए। पाँच दस मिनट छोड़िए, टमाटर मस्त गल जाएगा और सब्ज़ी भी मस्त हल्की गली जाएगी। जब भुनेंगे कोई चीज़ तभी तो टेस्ट आता है, कच्चा पक्का हुआ हम लोग चढ़ा देंगे तो वो टेस्ट नहीं आता है, कभी भी याद रखिएगा। देखिए टमाटर पूरे गल चुके हैं, तो ग्रेवी जैसा आ गया है। बस इस टाइम में हम लोग अभी डालेंगे अपने सारे नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखिएगा। ये एक कप है उड़द तूर दाल, जो से दाल बनाते हैं ना वो है। इसको एक कप अच्छे से धो के इसको डाल दे रही, पानी निकाल दीजिए, इसको डाल दीजिए। दाल जो बनाते हैं ना वो दाल है, एक कप डाल रही हूँ। फिर डालूंगी इसके अंदर में आधा कप मूंग दाल। देखिए ये मूंग दाल है आधा कप, इसको भी अच्छे से धो लिया मैंने और इसको डाल दे रही। पानी के साथ नहीं डालना क्योंकि इसको भी भूनना है हमें, भुनेगा तभी तो टेस्ट आएगा। एक बार तो मेरे कहने पे इस तरह बना के देखिएगा, फिर मुझे आप याद करेंगे। यह है सवा कप चावल, कोई भी चावल लीजिए, आपका घर में नॉर्मल रहता है ना, वो चावल ले लीजिएगा। सवा कप, एक कप और आधा कप से भी कप सवा कप होता है, वो सवा कप चावल ले लीजिएगा। लेके इसको डाल देना, उसको भी अच्छे से धो के डाल देना। डाल के इस ग्रेवी में इसे अच्छे से भूनना है। ग्रेवी में हमारे मसाले हैं, घी है, सब्जियां है, ताकि उसका सारा फ्लेवर उसके अंदर अच्छे से ऑब्जर्व होंगे, बहुत ही अच्छा लगेंगे। पाँच मिनट तक तो इसको अच्छे से भून लीजिएगा। गैस थोड़ा हाई कर सकते हैं, लेकिन खड़ा रहना है, <laughs> जल जाएगा नहीं तो, है ना। कभी भी कोई चीज़ थोड़ा सा भी तले में लगता है ना, उसका टेस्ट ख़राब हो जाता है। भाई आप इतना मेहनत करते हो, थोड़ी देर खड़े हो जाइए, बस थोड़ी देर में, उसके बाद आराम ही है, मैं गैस का सीटी लगा देंगे कुकर का हम लोग। फिर पाँच मिनट तक इसे अच्छे से भून लेना है। देखिए पूरा पानी देखो सोख गया ना, कोई पानी नहीं दिख रहा है इसमें। तो अब इसी बीच हम लोग पानी डालेंगे। जो कप से आपने मेजरमेंट किया, कप हो, ग्लास हो, कटोरी, जो भी, उससे सात कप पानी डालना है। याद रखेंगे ये मेजरमेंट का अगर दाल चावल ले रहे हैं तो सात कप या सात ग्लास पानी डालना है, क्योंकि खिचड़ी में बहुत पानी लगता है। इसको हम लोग कुकर सीटी करने के बाद भी गर्म पानी डालेंगे, क्योंकि खिचड़ी बहुत सारे जन को थिक पसंद है, बहुत सारे जन को पतला। सात कप पानी इसको बराबर मेजरमेंट से डाल दीजिए। क्या ना ज़्यादा भी डाल दोगे ना तो ये कुकर से बाहर आ जाएगा, उसके साथ मसाले सब पूरा गैस भी गंदा होगा, इसलिए मेजरमेंट याद रखिएगा। सात कप पानी अच्छे से डाल लेना है। हाँ मैं जानती हूँ मेरे कुकर बहुत पुराना हो गया, उसको मेरे को चेंज करना है, थोड़ा पर्सनल प्रॉब्लम्स की वजह से मैं वीडियोस नहीं डाल रही हूँ, उसके लिए sorry. Please subscribe my channel, please subscribe कम ना कीजिए, आपका सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। फिर इसको लीड लगा दे रहे, देखिए पूरा कलर छूट गया है, वहाँ पे गंदगी नहीं है, कलर छूट गया है पूरा।
फिर इसके बाद इसको हम लोग लगाएंगे पाँच सीटी। मीडियम आंच पे इसको पाँच सीटी करना ही है। ठीक है, पहले चार पाँच सीटी निकाल चुकी है, चार सीटी, ये लास्ट वाला सीटी होगा, पाँच सीटी इसको हम लोग कर लेना है। पाँच सीटी करने के बाद अच्छा ठंडा होना देना, ऐसा नहीं निकाल देना, नहीं तो ऊपर आ जाएगा। पूरा ठंडा होने के बाद देखिए मैंने ढक्कन खोल दिया है, कितना मस्त दिख रहा है। अभी भी चावल खिले खिले, देखिए कि नहीं। बहुत सारे जन को खिचड़ी इसी तरह पसंद है, ठीक गाढ़ी, और हम जैसे लोग को थोड़ा सा उसको रनी पसंद है, पतला, है ना। तो इसको अच्छे से पहले मिला लेते हैं हम लोग। अभी इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, अगर आप लोग को खाना तो इसी में तड़का डाल के आप खा सकते हैं। जी हाँ, इसको तड़का लगेगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इस तरह से, बहुत ही टेस्टी लगते हैं जी। फिर उसके बाद इसके अंदर डाल लेंगे। जब भी आपको पतला करना है, पानी डालना है, मैं बता रही हूँ आपको, गर्म पानी डालना है। ये तीन ग्लास गर्म पानी मैंने गर्म करके इसमें डालना है। ठंडा पानी डालेंगे तो चावल खड़े खड़े हो जाएंगे और ये मसाला को छोड़ देंगे। गर्म पानी डालेंगे तो मसाला पे कोट रहेगा और टेस्ट बना रहेगा चावल के अंदर भी, याद रखिएगा ना। फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, जैसे गोट लेना है, जैसे मिक्स कर ले, जैसा खिचड़ी तो घुटती है वैसे मिक्स कर लेना है। कोई गोटना वोटना लेने की ज़रूरत नहीं, चम्मच से हो जाएगा। अच्छे से पक गया है इसीलिए। अगर और पानी थोड़ा लग रहा है तो और दो ग्लास डाल लीजिए, आपको जितना पतला चाहिए खिचड़ी का। मेरे लिए तो इतना इनफ है क्योंकि <coughs> इतना गाढ़ा पसंद है हमारे घर में। फिर इसको अच्छे से मिक्स कर देने के बाद देखिए इसको थोड़ा सा और मिक्स कर लेती हूँ ताकि नीचे के तले से निकाल के मिक्स कीजिएगा। देखिए कितना गाढ़ा, कितना टेस्टी, खुशबू मस्त आता है इसका। इसको साइड रखेंगे। अब चलते तड़के की तरफ। जी हाँ, दो तड़के लगेंगे इसको। फिर एक कढ़ाई लेती हूँ, उसके अंदर मैं डालूंगी घी। घी से ही खिचड़ी टेस्ट आती है। वो बोलते हैं ना, घी कहाँ जाएगी खिचड़ी में, ऐसा बोलते हैं ना, जो मुहावरा है वो यही है। <laughs> फिर उसके बाद तीन चार चम्मच की मतलब घी डाल देने के बाद उसके अंदर एक चम्मच उड़द दाल, एक चम्मच चना दाल डाल रही हूँ। ये थोड़ा सा हल्का सा मरूनिश होने दीजिए ताकि खुशबू आता है, इससे बहुत अच्छा खुशबू आता है। और हम साउथ इंडियंस के पास तो रहते ही उड़द दाल, चना दाल सबके घर में रहेगा, तड़के में यूज़ करते हैं। फिर इसके अंदर डाल रही हूँ सरसों एक बड़ा चम्मच, उसको भी फूटने दीजिएगा। कभी भी सर, जब भी हम लोग तड़का लगाए, ऐसे कोई भी सरसों जीरा ऐसा उड़द दाल कुछ थोड़ा सा उसको फूटने देना है, थोड़ा सा मरूनिश होने देना है। लोग क्या करते डाल देते तुरंत चौक डाल देंगे, वो पकेगा नहीं, फूटेगा नहीं, तो कड़वा रहता है सरसों दाने सब। <coughs> देखिए ये लाल कलर हो गया है। इसके अंदर डाल रही हूँ करी पत्ती और लाल मिर्च, तड़के वाली सूखी वाली लाल मिर्च, जी हाँ डाल लीजिए। मैंने इसमें हींग भी डाला था, मैं स्किप हो गया मुझसे वो वीडियो, आप ज़रूर डाल लीजिए। आधा चम्मच उतना हींग डाल लीजिए। हींग से बहुत अच्छी खुशबू आती है और प्लस हींग इतनी अच्छी चीज़ है कि आपको डाइजेशन में काम आएगी।
इसको डालने के बाद और इसके अंदर डालेंगे थोड़ा कलरफुल के लिए, खिचड़ी कलरफुल दिखनी चाहिए कि नहीं। इसके अंदर डाल रही कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच। ये सुंदर दिखने के लिए, तीखा नहीं रहता। अगर आपके पास नहीं है तो आप अवॉइड कीजिए। ये नॉर्मल तीखा जो हमारे पास है लाल मिर्च पाउडर वो डाल लीजिए। अगर वो भी बच्चे खा रहे हैं बोले तो कोई बात नहीं, मत डालिए, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आने वाला। लेकिन मैंने कई बार कहा है आपसे, आँखों से लोग पहले खाते हैं, इसी वजह से डालना पड़ता है। बस तुरंत तड़का उस कुकर के भगोने में डाल लीजिए और तुरंत ढक्कन लगा देना है। कभी भी तड़का लगाए डाले तुरंत ढक्कन लगाना, हमेशा मैं बताती हूँ ताकि उसकी खुशबू उसके अंदर रह सके। देखिए ढक्कन लगा दिया मैंने, अब खुल गया ढक्कन। क्या दिख रहा है देखिए, कोई बोलेगा आपने घर में बना है? बाहर जो भंडारे में जहाँ पे मिलता है वैसा खिचड़ी दिख रही है, देखो कितना मस्त सुंदर। अभी मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और मैं इसको सर्व कर लूँगी। Thanks for watching.